एडिट प्लेटर में आप सबका स्वागत है। पटना से मैं हूँ Manikant Thakur. नमस्कार। आज यहाँ के सारे अखबारों ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के एक बयान को काफी प्रमुखता देकर छापा है। बयान ये है कि बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ देश की तमाम राजनीतिक पार्टियाँ एकजुट होकर महागठबंधन बनाएँ और इस दिशा में कांग्रेस और वामपंथी पार्टियाँ पहल करें। उनका ठीक ऐसा ही बयान 2014 के लोकसभा चुनाव परिणाम के बाद आया था। और अब उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव परिणाम के बाद नीतीश कुमार ने अपने उसी बयान का रिन्यूअल यानी पुनर्नवीकरण किया है। इनका मानना है कि महागठबंधन के बिना गैर बीजेपी दलों का संकट आगे बढ़ेगा, घटेगा नहीं। यानी इस समय जो संकट Congress, CPI, CPM, Janata Dal United, Rashtriya Janata Dal, Samajwadi Party और बहुजन समाज पार्टी जैसे दलों पर दिखता है, वैसा ही संकट ममता बनर्जी, नवीन पटनायक और दिवंगत जयललिता की पार्टियों के सामने भविष्य में नहीं आएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। बीजेपी की यूपी में तूफानी बढ़त से घबराए दलों को आगामी लोकसभा चुनाव के लिए एकजुट होने का सही मौका अभी ही दिखता है। वैसे बिहार का महागठबंधन गैर भाजपाई एकजुटता का उदाहरण जरूर है, लेकिन इस महागठबंधन के अंदर पड़ रही गांठें भी छिपाए छिप नहीं पा रही हैं। ऐसे में बीजेपी से नजदीकी बढ़ाने या दिखाने के जो भी संकेत नीतीश कुमार की तरफ से हवा में छोड़े गए, उनको यूपी चुनाव परिणाम से गदगद बीजेपी ने फिलहाल नजरअंदाज करना ठीक समझा है। यही कारण है कि बीजेपी में पुनर्वापसी का कोई मजबूत सिग्नल बीजेपी की तरफ से नहीं देख नीतीश ने गैर भाजपाई राष्ट्रीय महागठबंधन का बयान उछाला है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात इस बयान के केंद्र में छिपी हुई है, उसे नीतीश कुमार संकोचवश अपने मुंह से तो कैसे कहेंगे, अन्य गैर भाजपाई दलों की तरफ से सुनना जरूर चाहेंगे। और वो मूल बात यही है कि बीजेपी विरोधी तमाम पार्टियां उन्हें यानी नीतीश कुमार को प्रस्तावित महागठबंधन का नेतृत्व संभालने का मौका दे दें। हालांकि यही वो समस्या है जो भाजपा विरोधी राष्ट्रीय एकजुटता पर भारी पड़ जाती है। इसलिए नीतीश कुमार चाहते हैं कि गैर भाजपाई दलों को और डराया जाए, जिस तरह उन्होंने गत लोकसभा चुनाव के बाद कांग्रेस और आरजेडी के मुखिया लालू प्रसाद को डराकर बिहार में खुद को सत्तारूढ़ करने का रास्ता निकाल लिया था। अब दिल्ली वाली उनकी महत्वाकांक्षा फिर से हिलोरे ले रही है तो इसमें बुरा क्या है। अगर कामयाबी नहीं भी मिलेगी तो फिर से वो अपने सीनियर सत्ता घराने के जूनियर शेयर होल्डर बन जाएंगे और जिंदगी आराम से कट जाएगी।
आइए इस चर्चा को यहीं छोड़ें और अब एक दूसरी खबर का रुख करें। जब चिलचिलाती धूप और तेज पछिया हवा का मौसम आ जाता है, तब बिहार में आग लगने से जान माल के नुकसान की घटनाएँ प्रायः हर रोज अखबारों की सुर्खियाँ बनती हैं। झुग्गी झोपड़ियों और कच्चे मकानों वाली बस्तियों में ही नहीं, ग्रामीण इलाके के खेत खलिहानों में अग्निकांडों से तबाही के समाचार आने शुरू हो गए हैं। मध्य बिहार के नौबतपुर से खबर है कि 40 बीघे में जो गेहूँ, मसूर और चने की फ़सल लगी हुई थी, वो सोमवार दोपहर आग से जलकर राख हो गई। कड़ी धूप और तेज पछिया हवा में आग का जल्दी पकड़ लेना और तेज़ी से फैलना इतना भयावह होता है कि उसे बुझाना कठिन हो जाता है। सुदूर गाँवों तक तो दमकल भी समय पर नहीं पहुँच पाते हैं। कल पटना के पास दीदारगंज में जब पुआल के ढेर में आग लगी तो देखते ही देखते बड़े क्षेत्र में फैली आग दमकलों की मदद के बावजूद 12 घंटे बाद ही नियंत्रित हो पाई। उधर दैनिक भास्कर ने स्कूली शिक्षा के बदलते पैमाने पर और सीखने के बजाय रटने की प्रवृत्ति पर आज फिर एक विशेष रिपोर्ट छापी है। उस रिपोर्ट का निचोड़ एक सर्वे के परिणाम पर आधारित है, जिसमें कहा गया है कि आठ साल पढ़ाने के बाद दो प्रतिशत शिक्षक ही ये जान पाते हैं कि बच्चों की शैक्षणिक स्थिति के आकलन का सही तरीका क्या है। मतलब अधिकांश शिक्षक यही नहीं जानते कि शिक्षण कला क्या होती है। शायद इसलिए ये आरोप लगता है कि अधिकांश शिक्षक सिर्फ़ तनख्वाह के लिए नौकरी करते हैं। तो फ़िलहाल मुझे दीजिए अनुमति और एडिट प्लेटर के विविध रंगों का जायजा लेते रहिए। नमस्कार।